ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्णम हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मेंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल यह राशिफले दो जनवरी दोजारतेईस सोम बार का दिन है पोश महा के शुकलपक्ष की एकाडशी ती थी है इस दिन पुत्रदा एकाडशी का महा पर रहेगा भरनी नामक नक्षत्र होगा तथा व्रशब रासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को पुत्रदा एकाडशी की बहुत बहुत शुपकामनाई एवं बढ़ाईया भगवान स्री लक्षमी नारायन का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें स्वस्त रहें व्यस्त रहें और मस्त रहें तो पुत्रदा एकाडशी की अधिक जानकारी यह दिया आप प्राप्त करना चाते हैं या कठा का सरवन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तुत किये हैं उनको आप जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में होंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो दरपन में अपना चेरा देख करके यात्रा अरंब कर सकते हैं राहुकाल जोकी प्रातह साड़े साथ बजे से शुरू होकर के नो बजे तक रहेगा। इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए। हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं। क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर के यदि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की धनु राशी में, वहीं चंद्रमा मेस राशी में, मंगल ग्रह ब्रशब राशी में, बुद्ध ग्रह की यदि हम बात करें तो धनु राशी में, देव गुरु ब्रहसपती जो की मीन राशी म शुक्र ग्रह मकर राशी में शनी डेव मकर राशी में राहू ग्रह मेस राशी में तथा केतू ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार व्रशब कर ककण्या व्रश्चिक एवं मकर ये पांच राशियां सबसे दिक भागिशली रेने होगा अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतर तक जरू देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करेंगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी क इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्धी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सदुपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदी महत्वपूर्ण योजनाय बनेग प्रापर्टी या पैत्रिक संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मध्वेद उत्पन नहो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्य का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक नो होगा भाग्यशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियो के परती आपका रुज़ान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल ज के परती गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक व शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संब में गनेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्च पदासीन व्यक्तियों के पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका अर्थिक समय व्यतित होगा आर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नए नोकरी या नए काम की आप शुरुआत कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी प्रापर्टी से संबंदित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी प्राप्ति विदियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तदारों की आबाजाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरवाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंधी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकून देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी ब अर्थिक मामले अभी पूर्वहित रहेंगे अनावश्यक खर्चों पर कटोदी करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाई के रूप में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरिक तथा मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्याट्मिक गत विशेश से आपका विचारिक मदभेद उत्पन नहों सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शांती अनुभव होगी और पड़ाई के लिए जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उनको मनोवांशित परिनाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होस अब हम बात करते हैं कुमपराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्मिश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलब्धियां प्राप्त होगी सुम्मेतव आदर्श बना करके रखना अति आवश अर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परंतु यह ताथका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी के ऊशकता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कारिय से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन पूर्ण कारियों में आप समय वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई सा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धिक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्म सादर धन्यवाद